और सरकार के बाजा हम लोग बजाएंगे। अगर हम लोग का बाजा सरकार बजा रहा है तो हम लोग सरकार का बाजा बजाने के लिए तैयार हो रहे हैं।
इसलिए नीतीश जी समय रहते चेत जाइए। सम्राट चौधरी जी मुरेठा तो खोलिए दिए हैं, आने वाले दिन में विदाई के लिए भी तैयार रहिए। जनता जाग चुकी है।
कि आप ACS को जल्द बदलें और नहीं तो अगले बार आपकी सरकार गिरा।
चप्पे चप्पे घर घर तक जो है जाम कर देंगे।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार के मुखिया खूब गुस्से में है। देखिए, कह रहे हैं कि पैसा दो और टेंडर लो। देखिए, नल जल का जो काम हुआ, टोटी तो है पर पानी नहीं आता है। मुखिया जी का हत्या हो रहा है और सरकार के लोग ध्यान नहीं दे रहे। देखिए, तमाम मुखिया अब एकजुट हो रहे हैं और पटना में बड़ी बैठक की है। बैठक के बाद किस तरीके से जो तमाम मुखिया है वो अपनी बातों को रख रहे हैं, ठीक देखिए आप इस वीडियो में।
देखिए, हम, हमारा संघ जो है बहुत मजबूती पर हो गया है अब, और इसमें तीनों चारों जो भी त्रिस्तरीय के संघ है, सब पंचायत समिति हो चाहे जिला परिषद, सब लोग एक जगह हो गए हैं और इसमें सरपंच पंच संघ भी एक जगह हो गया है। अब हम लोग या तो सरकार मेरा बात सुनेगा, नहीं तो हम लोग सरकार के बात सुनवा के रखे रहेंगे। पहला। दूसरा बात है कि हम लोग का अगर समय आएगा तो दिसंबर में हम लोग का मीटिंग चल रहा है। हम लोग पूरा बिहार के त्रिस्तरीय पंचायत के काम कचहरी के सब लोग सामूहिक इस्तीफा गांधी मैदान से आकर के या राज्यपाल को सौंप देंगे। उसके बाद सरकार अपना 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 बजावे बाजा और सरकार के बाजा हम लोग बजाएंगे। अगर हम लोग का बाजा सरकार बजा रहा है तो हम लोग सरकार का बाजा बजाने के लिए तैयार हो रहे हैं। आज जैसे ही पक जाएंगे ना हम लोग, तो उनका बाजा तो अब बजले बजल घर है। कहने का मतलब है कि हम लोग का जो भी सरकार वादा किया, आज ले एक भी वादा को पूरा नहीं किया। कहता है कि से इधर जिसे नल जल सब कंप्लीट है, गांव में घूमिएगा तो फिफ्टी परसेंट नल जल सब बंद है, कहीं टोटी है तो पाइप नहीं है, पाइप है तो नल नहीं है। विभाग काम करवाया है तो उसको कोई मेंटेनेंस भी नहीं करता है। मुखिया गाड़ी सुनता है। मुखिया का हाल ये हो गया है कि चपरासी टाइप के हो गया है। गांव में चपरासी के ही वैल्यू ज़्यादा है जितना कि मुखिया के। मुखिया कोई काम नहीं करवा पा रहा है। भारत सरकार का पैसा आता है, बिहार सरकार राजस्व निकालता है कि इससे लाइट वाले का पैसा दे दीजिए, इससे फलाना के दे दीजिए। गाँव के काम जनता के काम मुखिया कौन से करेगा? पैसा फंड फंड जाता है मुखिया क्या है, कमीशन लेता है स्टेट सरकार, और बलजोरी कहता है कि यही योजना करना है, उसी में पैसा देना है। अरे सब जब करना ही है तो पैसा पंचायत को भेज रहे हो काहे के लिए? सब पंचायत जिला में रख के अपना बांट लो और उसी को अपना ही टेंडर करवाओ। हम लोग भी स्कूटी में बैठ के अपना आराम से देखते रहेंगे। लेकिन सरकार पैसा दे देता है, हाथ बांध देता है, गोर बांध देता है, पैसा जाता है। ग्राम सभा का वैल्यू जीरो कर दिया है। तो ग्राम सभा जब मर जाएगा तो महात्मा गांधी के सपना कहाँ जाएगा, सब सोच लीजिए। इसलिए हम लोग यात्रा वहाँ से स्टार्ट हो रहा है दो अक्टूबर से, और उसके बाद चरणबद्ध तरीका से है। फिर आगे आप लोग को अध्यक्ष जी के द्वारा जानकारी दी जाएगा।
देखिए, ये जो है महात्मा गांधी की जो सपना थी, वो सपना को लोग मार रहे हैं। ग्राम पंचायत का जो विकास का सपना महात्मा गांधी जी देखे थे, वह सपना को मार रहे हैं और इसकी खमियाजा नीतीश कुमार जी को आने वाला चुनाव में भुगतना पड़ेगा। इसके लिए तैयार रहें।
कमर आप लोग कसे हुए।
मुखिया संघ के साथ ग्राम पंचायत के सारे ग्राम पंचायतवासी, जो विकास का चक्का जाम हो गया है पंचायत में, सब लोग के जान गए हैं कि ये जो मुखिया को जो लोग तंग कर रहे हैं कमीशन कमीशन खोरी के आड़ में, नीतीश कुमार के जितने जो कर्मचारी पंचायती राज व्यवस्था में जितने जो कर्मचारी पदाधिकारी है, सब कहीं न कहीं कमीशन खोरी के आड़ में कमीशन के लिए पंचायती राज व्यवस्था के सारे काम को ध्वस्त करने का प्लान बना लिया है। इसलिए नीतीश जी समय रहते चेत जाइए। सम्राट चौधरी जी मुरेठा तो खोलिए दिए हैं, आने वाले दिन में विदाई के लिए भी तैयार रहिए। जनता जाग चुकी है, पंचायत प्रतिनिधि जान चुकी है, पंचायत प्रतिनिधि जिंदाबाद, पंचायत के सारे जनता जिंदाबाद।
माननीय मुखिया अथी माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा आग्रह है कि आप ACS को जल्द बदलें और नहीं तो अगले बार आपकी सरकार गिरा देगी। ऐसा ऐसा जो नहीं, ऐसा ऐसा नीति बनाया है कि सभी मुखिया नाराज होकर के जो है उस सरकार को गिरा देगी।
आप लोग सरकार गिरा दीजिएगा।
माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह है कि वह तत्काल जो है मुखिया जी का संज्ञान लें और ACS को तुरंत हटावें। इसलिए कि नया नया नियम लाते हैं और जो है अथी पंचायती व्यवस्था को जो समाप्त करना चाह रहे हैं, ठेकेदारी व्यवस्था लाना चाह रहे हैं। जैसे नल नल जल जो है पंचायत से पीएचडी को दे दिए, हमारे पंचायत में एक भी नल जल नहीं चल रहा है, अभी बंद है सब।
मैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से कहना चाहता हूं कि जब लोग हम लोग जब जीत के आए थे तो यही सम्राट चौधरी जी कहे थे कि कैंप लगा के लाइसेंस देंगे। आज सैकड़ों सैकड़ों मुखिया जी लोग का हत्या हो गया गया अभी तक हम लोग को सुरक्षा देने का काम नहीं मिला है। आखिर कब मिलेगा? जब पूरे बिहार के मुखिया मारा जाएगा तब सुरक्षा मिलेगा। मैं मुख्यमंत्री जी और बिहार के उप मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहता हूं।
जी 2011 से मुखिया हैं। हम लोग को 16-17 में पूरा नल्ली गली का सर्वे किया था और सर्वे रिपोर्ट भी मेरे पास है, लेकिन आज तक नल्ली गली हम लोग का पूर्ण नहीं बन पाया। और पंद्रहवीं का जो पैसा आ रहा है उसमें तरह तरह का अपना नियम बना रहा है ताकि हम विकास नहीं करें। एक तरफ नल जल हम लोग बनाए थे चौदह लाख से सोलह लाख में टावर खड़ा किए थे, और पीएचडी पैंतीस से चालीस लाख में बना रहा है, फिर भी हम लोग उसका सारा काम कर दिए। आज जो है सरकार के पंचायती राज मद में पैसा है 500 करोड़, और हम लोग को नल्ली गली पटना जिला को, जो कि राजधानी पटना महानगर में है, हम देख रहे हैं बहुत से नल्ली गली वंचित है। न मनरेगा से काम हो पा रहा है, न पंद्रहवीं से काम हो पा रहा है, कोई काम नहीं हो पा रहा है। इसलिए हम लोग पटना जिला खास करके एकदम घरे घरे हर मुखिया, हर वार्ड, हर पंचायत समिति और हर सरपंच मिलके सरकार के एकदम धरना दे देंगे, उस पर जब भी आंदोलन होगा सारा चीज़ करेंगे। और।
जैसे पंचायती राज व्यवस्था समाप्त हो गया। हम लोग बार बार दो साल से लगातार सरकार से बात रख रहे हैं कि गांव का जो विकास है वो पूर्ण रूपेण बाधित हो गया। जनता हम लोग से हिसाब मांग रही है, लेकिन सरकार को हम लोग बताने का काम कर रहे हैं। सरकार एक बार इस पर हम लोग की बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन आप लोग देख रहे हैं कि सौर ऊर्जा के नाम पर, नल जल के नाम पर पूरा लूट हो गया है और पदाधिकारियों के सहयोग से यह लूट हो रहा है। अब हम लोग जो जनप्रतिनिधि हैं, सरकार से आग्रह के बाद हम लोग अब रोड पर उतरने के लिए तैयार हैं और जब तक हम लोग की मांग पूरा नहीं होगा, अब हम लोग पंद्रह तारीख से पूरे बिहार में मनरेगा का जो भी हम लोग का जो योजना है वह हम लोग वह बंद कर दिए हैं। और चंपारण से हम लोग का जो यात्रा गांधी जी के जो जहाँ से शुरू किए थे वहाँ से हम लोग भी यात्रा शुरू कर रहे हैं और बिहार के आम जनता के साथ पंचायती राज व्यवस्था के लिए हम लोग अपने आप को कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गए हैं, क्योंकि जनता ने हमें जिम्मेवारी दी है और हमारे जनता का अधिकार लुटा रहा है और विकास बाधित है।
ये अपेक्षा की बात जहाँ करते हैं, नीतीश जी से पिछले कार्यकाल तक अपेक्षा थी, लेकिन पहला ये राज्य है जो एक स्वतंत्र देश में गुलाम पंचायत है, जो जिस तरह से पंचायत की पैसा को पूर्ण रूपी बंड बाट कर ली गई है, पूर्ण रूपी माने कमीशन दो एजेंसी तय करो, कमीशन खोरी से पंचायत का पैसा को बलि का बकरा बना दिया गया, एकदम बलि। सोलर लाइट फेल बंद है, 24 घंटा के दी, अंदर दीजिए पेमेंट, नहीं दीजिएगा तो एगो धारा जान गए हैं छः अठारह के प्रति, अरे छः अठारह के प्रति खाली मुखिया के टर्म जो है खत्म करने के लिए है कि उसमें और शक्तियां हैं। अभी के डेट में एक लाख करोड़ रुपया पीएचडी को दिया गया, काम कुछ भी नहीं किया गया और पंचायत पर ठोक दिया गया कि अनुरक्षक के भुगतान दो, मात्र सत्रह लाख रुपया पंचायत को मिला है, उसमें अनुरक्षक के भुगतान आप करिए, एक लाख में पेट नहीं भर रहा है। ये कमीशन खोर सरकार बन गई है और जब तक ये महिर साहब रहेंगे कमीशन खोर ही रहेगा और कमीशन खोर को यहाँ से हट, जब तक नहीं पटना जिला हटाता है, जब तक अब पटना जिला जागृत हो गया है, चप्पे चप्पे घर घर तक जो है जाम कर देंगे।
देखिए, आज पटना जिला की बैठक हुई है और पटना जिला के तमाम पंचायत प्रतिनिधि, मुखिया, साथीगण सभी लोग एकत्रित हुए हैं। हम लोगों का साफ साफ है, सभी लोगों से आज सहमति बनी है कि 2 अक्टूबर गांधी जयंती के दिन पूरे राज्य में ग्राम सभा के माध्यम से, ग्राम सभा को जो मजबूती तिहत्तरवां संविधान से मिला हुआ है, ग्राम सभा से सरकार के वैसे निर्णय जो जन विरोधी निर्णय आए हुए हैं, जो गलत निर्णय पंचायतों पर थोपा गया है, उसका हम लोग ग्राम सभा से बहिष्कार करने का काम करेंगे और ग्राम सभा से मनरेगा से लेकर के अन्य योजनाओं पर जो मतलब व्याप्त कमियां हैं, जिसको सुधार करने के लिए हमारा आंदोलन शुरू होने जा रहा है, उसको लेकर के भी हम लोग प्रस्ताव पारित करेंगे। और 2 अक्टूबर से भीतरहवा आश्रम से जो पश्चिम चंपारण में स्थित है, वहाँ से त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि प्लस ग्राम कचहरी के प्रतिनिधिगण आंदोलन पर निकल रहे हैं, पदयात्रा पर निकल रहे हैं, सभी लोग हम लोग साथ में निकल रहे हैं। और पूरे बिहार में पंचायती राज प्रतिनिधि और ग्राम कचहरी के प्रतिनिधि एक है। सरकार से हमारा अपील है, मांग है कि समय रहते सरकार अविलंब पंचायतों की व्यवस्था को सुचारू ढंग से जनता की, की जो जनहित की मुद्दा है उसको सुचारू ढंग से चलाने हेतु पंचायतों को सबल और सब, सबलता प्रदान नहीं करती है तो हम लोगों का जो 15 अक्टूबर जो अपराध का ग्राफ जो बढ़ा है, मुखिया लोगों की जो हत्या हुई है, सरपंच की हत्या हुई है, तो हम लोगों का 15 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक सरकार कोई फैसला नहीं करती है तो 15 अक्टूबर से कलम बंद हड़ताल हम लोग का जारी रहेगा। और हर जिला में हम लोग घूम घूम करके और गांवों में घूम करके, प्रखंडों में घूम करके हम लोगों का आंदोलन को सफल बनाने का अनुरोध करेंगे और सरकार से अपील करते हैं कि सरकार हम लोगों की बातों को, मांगों को सुनने का काम करे।
तो अभी आप कई जो मुखिया हैं उनकी बातों को सुने। देखिए, तमाम लोग अपनी अपनी बातों को रख रहे थे और कह रहे थे कि हम लोग लगातार परेशान हो रहे हैं, मुखिया हैं हम लोग, हम लोगों की बात नहीं सुनी जा रही है। उतना ही नहीं, यह भी कहना है कि अगर सरकार हम लोगों की बात नहीं मानेगी तो एक साथ तमाम लोग इस्तीफा कर देंगे और आगे विधानसभा का चुनाव भी होने वाला है, सरकार गिरा देंगे, सरकार बनने नहीं देंगे। उतना ही नहीं, पंचायती राज के जो ACS हैं उनको भी हटाने की मांग कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होती है कि मुखिया सब एकजुट हो रहे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं, क्या कुछ कर रहे थे वो तमाम बयानों को भी हमने आपको सुनवाया है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे लाइव के साथ, धन्यवाद।